चंद्रियान 3 की लेंडिंग इस रूने अंतिम समय पर पल्टा खेल 27 अगस्त को चंद्रियान 3 का लेंडर विक्रम अब अपने कैमरे LHDAC से चान्म के दक्षडी ध्रोप पर ऐसी जगे तलास रहा है जहां बड़े पत्थर और गहरे गड़े ना हो जिससे की 23 अगस्त शाम 6 वच कर 4 मिनट पर वह सौफ्ट लेंडिंग कर सके बारतिये स्पेस एजंसी इस्टरो ने सुमवार को कहा कि विक्रम में लगा कैमरा खत्रे का पता लगाने और बचाव में सक्षम है आंतरिक्ष अनुप्रियोग केंर इस्टरो के निदेशक निलेश एम देशाई ने कहा कि 24 अगस्त को चंद्रियान 3 को उतारना उचेत होगा या नहीं इसका निरड़े लेंडर मोडियूल की स्थि और चंद्रमा पर इस्थितियों के आधार पर लिया चाएगा उन्होंने आगे कहा कि अगर परिस्थितियां अनकुल नहीं रही तो लेंडिंग को 27 अगस्त तक आगे बढ़ाया जा सकता है इसरू ने कहा कि चांद पर उतारने से दो घंटे पहले इस्थिति का जाईजा लेंगे उसके बाद लेंडर को चांद पर उतारने का फैसरा लेंगे लगेगा कि इस्थिति ठीक नहीं है तो हम इसे 27 अगस्त तक के लिए आगे बढ़ा देंगे उधर भारत की टॉप बैग ज्यानिकों ने कहा कि रूस के लूरा 25 चंद्रे मिशन की नकामी का इसरू के चंद्रियान 3 अभियान पर कोई असर नहीं पड़ेगा चंद्रियान 2 मिशन को भेजे जाने के समय इसरो प्रमुक रहे के सिवर ने कहा कि चंद्रियान 3 मिशन यूजना के मताबिक आगे बढ़ रहा है सॉप्ट लेंडिंग यूजना के अमसार होगी हम उमीद कर रहे हैं कि इस बार यह सते पर उतरने में सफल रहेगा 2008 में चंद्रियान एक मिशन लॉंच होने पर अंतरिक्ष एजिंसी का नेतरत करने वाले नायर ने कहा कि एक सफल लेंडिंग इस रोके ग्रहों की खोज के अगले चरण के लिए एक बड़ी शुरुआत होगी उन्होंने कहा कि ये एक बहुत ही जटिल युद्धा वियाश है हम आखरी दो किलोमेटर चंद्रमा की सत्य से उपर में इसे चंद्रियान टू मिशन में चंद्रमा का सौफ्ट लेंडिंग करने से चूप गए नाय ने कहा कि तो ऐसी कई चीज़ा है जिने एक साथ काम करना होगा थ्रस्टर, सेंसर, अल्टीमीटर, काम्प्यूटर, सौफ्टवेर और अन्य सभी चीज़ें कहीं भी होने वाले कोई भी गड़बडी हम मुसीबत में पढ़ सकते हैं